इकतीस मई की ईश्वर में आपका स्वागत है। परमात्मा कहते हैं आज कि अपवित्रता में दो और चीज़ें आती हैं और उनके बारे में आज हम गहराई से समझेंगे कि वो दो चीज़ें जो हैं वो भी हमें कमज़ोर बनाती हैं और हमें अपने लक्ष्य तक पहुँचने नहीं देती हैं। तो परमात्मा कहते हैं आज के वरदान में अपवित्रता का अंश आलस्य और अलबेलापन का त्याग करने वाले संपूर्ण निर्विकारी भवा। तो जब हम आलस्य करते हैं, हमारे अंदर संकल्प जो आते हैं वो अपवित्र हो जाते हैं। इसको थोड़ा समझेंगे हम। दिनचर्या के कोई भी कर्म में नीचे ऊपर होना, मूड नहीं कर रहा है, कल कर लेंगे, देखा जाएगा, मन तो नहीं कर रहा है लेकिन छोड़ दो, करें ना करें यार, पहले ये इंजॉय कर लेते हैं फिर देखा जाएगा। ये संकल्प अगर आपके अंदर आ रहे हैं तो वो भी परमात्मा कहते हैं वो अपवित्रता है। क्योंकि कहीं ना कहीं जब हम किसी चीज़ को पोस्टपोन करते हैं या हमारा मूड ऊपर नीचे होता है, हम आलस्य करते हैं, अलबेलापन करते हैं, तो कहीं ना कहीं हमारे ऊपर बोझा बढ़ना शुरू हो जाता है। जितना पोस्टपोन करेंगे, जितना आलस्य करेंगे, उतना बोझ बढ़ेगा, उतना स्ट्रेस बढ़ेगा और उस कारण से बुरे संकल्प चलना, नेगेटिव संकल्प चलना, इरिटेशन के संकल्प चलना, अपवित्र संकल्प इन्हीं को कहा जाता है। फ्रस्ट्रेट होना, कोई काम नहीं हुआ तो जल्दबाजी करना, तो ऑटोमेटिकली हमारे अंदर अपवित्रता का बीज बो देते हैं हम, ये अंश से। तो आलस्य में आना या अलबेलापन होना यह विकार का अंश है। इस छोटे से अंश से पूरा वंश शुरू हो जाता है। इरिटेशन, फ्रस्ट्रेशन, स्ट्रेस, depression, चिंता, ये सारी चीज़ें, जिसका प्रभाव पूजनीय बनने पर पड़ता है, है ना। जो पूजनीय आत्मा होती है वो फ्रस्ट्रेट होना होती हैं, वो इरिटेट होना होती हैं। यदि आप अमृत वेले स्वयं को जागृत स्थिति में अनुभव नहीं करते, आप अमृत वेला उठते हो लेकिन आप झुटके खा रहे होते हो, यूं करके सो रहे होते हो, मजबूरी से व सुस्ती से बैठते हो, कोई मजबूरी से कि हाँ भैया करना है, चलो कर लेते हैं, आजू बाजू लोग बैठे हैं, देख रहे हैं, अगर मैं नहीं उठा तो क्या सोचेंगे, बीस साल पुराना, तीस साल पुराना बाबा का बच्चा नहीं उठ रहा है, है ना, तो संगठन में दिखाने के लिए उठ रहे हैं, या ये भी हो सकता है। कई लोग इससे भी जूझते हैं, फिर चुपचाप जाकर कहीं कोने में जाकर के ऐसे बस सोते रहते हैं चुपचाप, कोई देख ना ले। मजबूरी से व सुस्ती से बैठते हो तो पुजारी भी मजबूरी व सुस्ती से पूजा करेंगे। हमारी जो पूजा, जो हमारे परमात्मा कहते हैं तुम्हारी मूर्ति में जो पूजा हो रही है, उसमें भी फिर क्या करेंगे, सुस्ती से, मजबूरी से पूजा करेंगे। तो आलस्य व अलबेलापन का भी त्याग कर दो, तब संपूर्ण निर्विकारी बन सकेंगे।
निर्विकारी, हमारे अंदर विकार नहीं आएँगे, ईर्ष्या नहीं होगी, घृणा नहीं होगी, लोग आगे बढ़ रहे हैं, हम पीछे रह गए हैं, ईर्ष्या होना, ये भी उत्पन्न होता है, ये भी अंश आ जाता है हमारे अंदर अगर हम आलस्य अलबेलापन करते हैं तो ईर्ष्या होती है, हमारे अंदर फ्रस्ट्रेशन आती है, इरिटेट होते हैं, घृणा होती, नफरत होती है औरों से, ये सारी चीज़ें यहाँ से उत्पन्न हो जाती हैं इस छोटे से अंश से, आलस्य अलबेलापन, क्योंकि हम अपनी पटरी पर नहीं चल रहे हैं। omshanti.